Aeroplane में कौन सा Fuel डाला जाता है और हमारी पृथ्वी पर पाए जाने वाला एक ऐसा जीव जो कि कभी बीमारी नहीं पड़ता। और क्या आपने कभी 10 और 11 किलो का फूल देखा है? इस वीडियो में आप ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स को जानोगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। नंबर 10, दोस्तों हम इंसानों का दिमाग पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी जीवों में सबसे तेज है। पर क्या आप लोग ये जानते हो हमारा दिमाग कितनी इलेक्ट्रिसिटी पैदा कर सकता है जिससे कि हमारे घर का एक बल्ब जलाया जा सकता है। नंबर 9, आपने Monalisa painting तो जरूर देखी होगी जो कि लियोनार्डो दा विंची द्वारा 1797 में बनाई गई थी। इस पेंटिंग से जुड़ी एक काफी हैरान कर देने वाली बात है। अगर आप इस पेंटिंग को दुखी मन से देखोगे तो आपको ये पेंटिंग दुखी दिखाई देगी और अगर आप इस पेंटिंग को खुश होकर देखोगे तो आपको ये पेंटिंग भी खुश दिखाई देगी। नंबर 8, दोस्तों शार्क डायनासोर से भी पहले धरती पर आई थी और ये डायनासोर के विलुप्त होने के बाद भी अब तक धरती पर मौजूद है, क्योंकि शार्क कभी बीमारी नहीं पड़ती, जिसकी वजह से शार्क काफी लंबे टाइम तक जी पाती है। इसका मेन रीजन है शार्क का इम्यूनिटी सिस्टम, जो कि उसे कभी बीमारी नहीं पड़ने देता। नंबर 7, दोस्तों आपने च्युइंगम तो खाई होगी, पर क्या आप लोग ये जानते हो अगर साइंटिस्ट का माने तो हमारे शरीर को पूरी तरह से च्युइंगम को पचाने में 7 साल का समय लगता है। तो आप ये तो जरूर समझ गए होंगे कि च्युइंगम हमारे लिए कितनी खतरनाक है। नंबर 6, दोस्तों हमारी कंट्री भारत और बाकी देशों में प्लास्टिक को बैन किया गया है और प्लास्टिक को आने वाले समय के लिए बहुत ही खतरा माना जाता है, क्योंकि इसे पूरी तरह से नष्ट होने में 500 सालों का समय लगता है। इसके लिए मानव जाति के लिए इसे खतरे की नजर से देखा जाता है। एक प्लास्टिक की बोतल को पूरी तरह से नष्ट होने में भले 500 सालों का वक्त लगता है, लेकिन आप जानकर शौक हो जाओगे कांच और कांच की बोतल को पूरी तरह से नष्ट होने में 4000 सालों का वक्त लगता है। अगर देखा जाए तो प्लास्टिक से ज्यादा हमारे लिए कांच खतरनाक है। नंबर 5, दोस्तों हमारे पृथ्वी पर फूलों की लाखों प्रजातियां पाई जाती हैं। उन्हीं में से एक है रेफ्लेसिया अर्नोल्डी नाम का यह फूल। इस फूल की काफी सारी अजीब बातें हैं जिसे दूसरे फूलों से अलग बनाती है। यह फूल इंडोनेशिया के जंगलों में पाया जाता है और ये काफी दुर्लभ फूल है। इस फूल का वजन 11 किलो होता है, जो कि इसे दुनिया का सबसे बड़ा फूल बनाता है। ये फूल 3 फीट तक लंबा हो सकता है, लेकिन कहा जाता है कि इस फूल से सड़े हुए अंडे जैसी बदबू आती है। यह एक दुर्लभ फूल होने की वजह से इसे ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल माना जाता है। नंबर 4, हमारा देश भारत और बाकी देशों में जहाँ नॉर्मल वाइन्स पी जाती है, वही चाइना इस मामले में काफी ज्यादा अजीब है। वहाँ जिंदा सांपों को बोतल में डालकर रखा जाता है। वहाँ के लोग इसे स्नेक्स वाइन कहते हैं और इसमें सांपों को 6 से 7 महीने तक रखा जाता है। नंबर 3, दोस्तों हम ये तो जानते हैं कि समुद्र में पाए जाने वाली ब्लू व्हेल कितनी विशालकाय होती है। माना जाता है कि ये 5 करोड़ साल पहले पृथ्वी पर आई थी। एक ब्लू व्हेल का जीवन काल 50 से 70 साल का होता है, लेकिन ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ये एक ब्लू व्हेल का दिल है जो कि काफी बड़ा होता है। इसका वजन 600 किलो होता है। पहले अकेले अंटार्कटिका में 2 लाख से भी ज्यादा ब्लू व्हेल्स पाई जाती थी, लेकिन अब पूरे दुनिया भर में सिर्फ 25,000 ही ब्लू व्हेल बची है। इनका लगातार शिकार होने की वजह से अब ये विलुप्ति की कगार पर पहुंच रही है। नंबर 2, दोस्तों आपने मैगी तो खाई होगी जो कि एक प्रकार के नूडल्स होते हैं, पर क्या आप ये जानते हैं 2 मिनट में तैयार होने वाली इस मैगी को दुनिया भर में काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। हर साल 100 करोड़ से भी ज्यादा मैगी के पैकेट्स बेचे जाते हैं। नंबर 1, एरोप्लेन में कौन सा Fuel डाला जाता है? अगर आप सोच रहे हो कि एरोप्लेन में पेट्रोल या फिर डीजल डाला जाता है तो आप गलत हो, क्योंकि एरोप्लेन में एक खास प्रकार का Fuel डाला जाता है जिसे जेट Fuel कहते हैं।